प्रिय विद्यार्थियों, कल हमने लक्ष्मी नारायण लाल और उनकी एकांकी काल पुरुष और अजन्ता की नर्तकी के बारे में अध्ययन प्रारंभ किया था। आज हम उसी अध्ययन को आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ाते हुए हम अपने इस अध्ययन को जारी रखते हैं। कल हमने लक्ष्मी नारायण लाल के कृतित्व के बारे में कुछ अध्ययन किया था और ये जाना था कि ये एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्तित्व के मालिक थे और उसका प्रभाव ये रहा कि आपके द्वारा साहित्य की विविध विधाओं में जो है लिखा गया और उन विधाओं के माध्यम से आपने बहुत कुछ हिंदी साहित्य को दिया। और हमने उनकी जो अन्य विधाओं की रचनाएं थी या उनमें जो थोड़ी बहुत जो विशेषताएं हमको अध्ययन में लानी थी या जिसके बारे में आपको बताना था वो भी बता दिया था, क्योंकि उनके बारे में अधिक अध्ययन या गहराई से अध्ययन हमको करने की आवश्यकता नहीं थी। हमको अधिक आवश्यकता है एकांकी और नाटक, और विशेष तौर पर एकांकी, क्योंकि यहाँ हम लक्ष्मी नारायण लाल का जो रूप जान रहे हैं वो है एकांकीकार का। तो एकांकीकार के रूप में और नाटककार के रूप में आपका हिंदी साहित्य में क्या योगदान रहा वो भी हम जानना चाहेंगे। और इनके साहित्य की जो विशेषताएं हैं, खासतौर से एकांकी एकांकी जो रंगमंचीय रचनाएं हैं उनके बारे में हम यहाँ जानेंगे और समझेंगे। तो हम इस चीज़ को जानने के लिए सर्वप्रथम इनकी एकांकियों के बारे में, इनके नाटकों के बारे में जो इन्होंने लिखे उनके बारे में जान लें। इनके जो नाटक है उनके बारे में जब हम चर्चा करते हैं तो इनके करीबन करीबन तैंतीस चौंतीस नाटक जो हैं वो लिखे हुए हमारे सामने आते हैं। उनमें से कुछ का नाम यहाँ मैं लूँगा, सबका नाम लेना तो संभव नहीं होगा। जैसे इनका प्रथम नाटक जो 1955 में लिखा गया था, मैं पहले भी शायद चर्चा कर चुका हूँ, वो अंबर प्रकाशन दिल्ली में अंधा कुआं नाम से प्रकाशित हुआ था।
उसके बाद मादा कैक्टस जो इनका दूसरा नाटक था, फिर सुंदर सुंदरस जो है वो भी इनका तीसरा नाटक था, तीन आँखों वाली मछली जो है इनका एक और नाटक था। इसके बाद इनके नाटक लगातार साल दर साल आते रहे और इसमें सूर्यमुख, कलंगी, कर्फ्यू, गुरु, व्यक्तिगत, नरसिंह कला, नरसिंह कथा इत्यादि जो है वो भी इसमें रहे। इसके अलावा यक्ष प्रश्न, ये मैं कालक्रम के अनुसार ही बोल रहा हूँ, कोई आगे पीछे नहीं बोल रहा हूँ। यक्ष प्रश्न जो है, सगुन पक्षी जो पक्षी जो है, पंछी, पक्षी की जगह पंछी शब्द का प्रयोग यहाँ किया है। पंच पुरुष इत्यादि जो नाटक हैं वो भी आपने लिखे। राम की लड़ाई नाम का नाटक जो है आपने 1970 में लिखा। लंका कांड भी आपने उन्नीस सौ तिरासी में लिखा। बलराम की तीर्थ यात्रा जो है वो भी आपके द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में रचा गया। और अंतिम जो रचना जहाँ तक इनके सामने आती है, हंसने वाली लड़कियाँ, जो उन्नीस सौ सत्तासी में लिखी गई थी। तो ये इनके कुछ प्रमुख प्रमुख नाटक थे। इनमें मेरे ख्याल से तेरह चौदह नाटकों का नाम तो मैंने ले दिया है, बाकी या पंद्रह सोलह हो गए होंगे, लेकिन इनके नाटकों की संख्या तैंतीस या चौंतीस रही है। फिर है इनकी, ये तो हो गया इनका नाटक। नाटकों के क्षेत्र में भी आपने काफ़ी काम किया और इसी प्रकार से एकांकियों के क्षेत्र में भी आपने बहुत अधिक काम किया और इनके सात या आठ एकांकी संग्रह हमारे सामने आते हैं। मूलतः सात एकांकी संग्रह है और एक जो है आठवां जो है मेरे श्रेष्ठ एकांकी नाम से जो एकांकी संग्रह उसको इनका आठवां एकांकी संग्रह कहा जा सकता है। तो इनके प्रमुख एकांकी संग्रहों में कौन से हैं? तो प्रथम एकांकी संग्रह जो है वो ताजमहल के आंसू नाम से संग्रहित और छपा था, जो गर्ग ब्रदर्स इलाहाबाद द्वारा छापा गया था 1945 में। पहला एकांकी संग्रह 1945 में आया था। इसके बाद पर्वत के पीछे नाम से दूसरा एकांकी संग्रह आया जो उन्नीस सौ बावन में छपा था। फिर नाटक बहुरंगी नाम से एक तीसरा एकांकी संग्रह 1961 में आया। फिर 1964 में लगभग मिलता जुलता नाम नाटक बहुरूपी, पहले बहुरंगी था अब बहुरूपी आ गया। मेरे श्रेष्ठ एकांकी नाम से जो नाटक ना एकांकी संग्रह आया वो उन्नीस सौ बहत्तर में आया। और दूसरा दरवाज़ा नाम से इनका छठा जो है एकांकी संग्रह हमारे सामने 1975 में आया, जो कि आपातकाल का टाइम था।
खेल नहीं नाटक नाम से इनका सातवां एकांकी संग्रह जो 1978 में आया था और 1982 में इनका अंतिम एकांकी संग्रह नया तमाशा नाम से आया था। तो इस तरह से आठ इनके एकांकी संग्रह हुए। अब इनके नाटक बहुरंगी और नाटक बहुरूपी जो एकांकी संग्रह है, इनमें इनका ना एकांकियों के बारे में बहुत कुछ जो बातें हैं वो एकांकी संसार को इन्होंने दी है उन एकांकियों के माध्यम से। अब आते हैं हम इनकी नाटक और एकांकियों की विशेषता। विशेष तौर पर जो मैं ये आपको विशेषताएं बताऊंगा ये एकांकियों के बारे में है और इससे मिलती जुलती जो विशेषताएं हैं वो भी नाटकों के बारे में ही, नाटक में भी वही मिलेगी आपको जो कि एकांकियों में, क्योंकि ये दोनों कलाएं लगभग एक जैसी है। हाँ, नाटक में लेखक को एक खुला हाथ मिलता है जिसमें वह समस्याओं को और अधिक अच्छी तरह से उठा सकता है बजाय एकांकियों के। तो इनकी जो एकांकियों की विशेषताएं जो हमारे सामने आती है, तो इनकी एकांकियों में सर्वप्रथम जो हम देखते हैं वो है युग बोध और दायित्व की भावना। इनकी जितनी भी एकांकियां हैं उनमें उस समय का युग, उस युग के बारे में जो हर व्यक्ति का दायित्व होता है, उसके दायित्व की भावनाओं को प्रकट हर एकांकी में किया गया है। तो युग बोध और उसके दायित्व की भावना इनकी एकांकियों में मिल जाते हैं। इसके साथ साथ आपने मानव जीवन के समक्ष जो ज्वलंत प्रश्न उठ रहे थे उन सब प्रश्नों को अपनी एकांकियों के माध्यम से उजागर करने का प्रयास किया है। संघर्ष मनुष्य का हर काल में रहा है अपने परिवेश के साथ, और इनकी एकांकियों में भी मानव का अपने परिवेश के साथ जो संघर्ष रहता आया है वो संघर्ष आपकी एकांकियों में बहुत अच्छी तरह से हमारे सामने स्पष्ट किया गया है। एक चीज़ और इनकी एकांकियों में विशेष होती थी, वो थी ये मानते थे कि हर मनुष्य में कोई न कोई आदर्श होता है और वो किसी न किसी प्रकार की प्रेरणा भी दूसरों के लिए रखता है, यदि वो व्यक्ति इस काबिल हो कि वो देख सके। तो इस सिद्धांत की पालना होती हमको इनकी एकांकियों में नज़र आती है, क्योंकि ये मनुष्यों को मानते हैं कि हर मनुष्य में कोई न कोई अच्छाई होती है, कोई न कोई आदर्श होता है और वह प्रेरक का कार्य भी करता है, अर्थात मनुष्य मनुष्य का प्रेरक होता है। ये इनकी मान्यता एकांकियों में हमारे सामने स्पष्ट होती है।
इसके अलावा बहुत सी सामाजिक समस्याएं आपकी नाटकों में प्रस्तुत की गई हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है, इनके लिए कहा जाता है कि आप एक समस्या नाटककार या समस्या एकांकीकार हैं, और ख़ास तौर से सामाजिक समस्या एकांकीकार। और समाज है तो समस्याएं हैं, समस्याएं हर लेखक ने, हर नाटककार ने, हर एकांकीकार ने अपनी हर रचना में ली होगी कोई ना कोई। लेकिन जिस विशेष रूप से उन समस्याओं को केंद्र बिंदु में रखते हुए, पिन पॉइंट रखते हुए जिस तरह से आपने प्रस्तुति की, तो इनको एक समस्या मूलक एकांकीकार माना गया। इसके साथ साथ इनकी एकांकियों में जो पूर्व में कमी थी एकांकियों में, खासतौर से जो छायावादी युग था, उस युग में रंगमंच के लायक एकांकियां कम लिखी जा रही थी। उन एकांकियों को मंच पर मंचन करना, उनका मंच पर मंचन करना कठिन होता था। तो आपने जो रंगमंचीय अपेक्षाएं एक एकांकी की होनी चाहिए, एक नाटक में जो होनी चाहिए, उनकी पूर्ति कर दी, जिससे कि ये एकांकियां, ये नाटक मंचन किए जाने के लिए सर्वसुलभ हो गए। तो एक बहुत बड़ी then हिंदी एकांकियों को, हिंदी नाटक को लक्ष्मीनारायण लाल की ये रही है कि उन्होंने रंगमंचीय अपेक्षाओं की पूर्ति अपनी एकांकी और अपनी नाटकों के माध्यम से की। इसके अलावा स्त्री पुरुष संबंधों का संबंध, विविध संबंधों के विविध क्षेत्र होते हैं स्त्रियों के और पुरुषों के, उन संबंधों को भी आपने बड़े स्पष्ट रूप से बिना झिझक के उजागर किया है और उसमें भी अश्लीलता नहीं आई। सामाजिक स्वीकृति के दायरे में रहते हुए आपने उन संबंधों को उजागर किया है। अक्सर स्त्री पुरुषों के संबंधों को हमारे भारतीय समाज में छुपाने का प्रयास आज भी होता है, तो उस समय की परिस्थिति के बारे में आप सोच लीजिए और इनका ये एक साहसिक प्रयास मैं मानूंगा। इसके अलावा खाली सेक्स को ही इन्होंने नहीं रखा या स्त्री पुरुष के संबंध जो है उनको ही नहीं रखा, बल्कि एक नारी की पीड़ा, खासतौर से भारतीय नारी की पीड़ा और उसकी कुंठा जो कि उस पर सामाजिक दबाव, सामाजिक बंधन थे, उसके कारण उसमें पैदा हुई थी, उसकी प्रस्तुति भी बड़े मार्मिक तरीके से अपने एकांकियों में की है।
अब आते हैं, क्या ये खाली सामाजिक समस्याओं को लेकर ही चलते थे? नहीं, इनकी एकांकियों में सामाजिक समस्याओं के साथ साथ राजनीतिक, राजनीति से जुड़ी हुई समस्याएँ, शैक्षणिक समस्याएँ, समसामयिक अन्य समस्याएँ भी स्वाभाविक रूप से एकांकियों में उठाई गई हैं। इसके अलावा इन्होंने अपने एकांकियों में और नाटकों में जब इनको प्रस्तुत करने के लिए आपने रचना की तो एक बात जो अक्सर पूर्व के एकांकीकार भूल जाया करते थे, वो आपने बिल्कुल ध्यान में रखी है कि आपने रंगमंच और दर्शक इन दोनों को एक सूत्र में जोड़ा है, एक सूत्र में बांधे बांधे रखने का प्रयास किया है। एकांकीकार अक्सर क्या होता है कि या तो रंगमंच की तरफ चला जाता है या दर्शकों की तरफ चला जाता है। इन्होंने दोनों का संतुलन रख के दोनों के बीच में एकता को बनाए रखा और यही इनकी एकांकियों के सफल होने का एक मूल मंत्र माना जा सकता है। इसके अलावा हम ये जानते हैं कि आपने हिंदी एकांकियों को बहुत कुछ दिया, स्वतंत्र रूप से दिया और बहुत सी नई चीज़ें एकांकियों, एकांकी और नाटकों को दी, लेकिन इसके बावजूद आपकी जो प्रारंभिक एकांकियां थी उन पर जयशंकर प्रसाद, रामकुमार वर्मा और उपेंद्रनाथ अश्क का प्रभाव हमको पूरी तरह से दिखाई देता है। निश्चित रूप से हमको वो दिखाई दे जाता है। इसके अलावा एक चीज़ और हम देख सकते हैं कि एकांकियों की शैली होती है, एकांकियों का शिल्प होता है, एकांकियों का अपना एक कथ्य करने का तरीका होता है हर हर एकांकीकार का। पूर्व के एकांकीकारों ने शैली में, शिल्प में, कथ्य में जो एक एक रास्ता उत्पन्न कर दी थी, विविधता की कमी होने से उस एक रास्ता से आपने अपनी एकांकियों और नाटकों के माध्यम से हिंदी एकांकियों को मुक्ति दिलाई। और उसके साथ साथ नए नाट्य प्रयोगों की सार्थकता को भी आपने इन एकांकियों के माध्यम से सिद्ध किया। अर्थात नए नए नाट्य प्रयोग आपने नाटकों में और एकांकियों में किए और उनकी सार्थकता को भी सिद्ध किया। ये नहीं कि खाली प्रयोग किए हों और ऐसे प्रयोग किए हों जो लोगों के समझ में नहीं आए और एकांकियाँ असफल हो, नहीं, पूरी तरह सफल एकांकियाँ थी, अर्थात इनके प्रयोग भी सफल रहे थे।
आप जिस युग में रचनाकार हुए, उस युग में भारतीय साहित्य पर, भारतीय एकांकियों पर, भारतीय या हिंदी नाटकों पर पश्चिम का प्रभाव था। खासतौर से एकांकियों और नाटकों पर पश्चिमी थिएटर का प्रभाव काफ़ी अधिक आ गया था। और आप चूंकि अपने जन्म से गांव की पृष्ठभूमि लिए हुए थे और उसी माहौल में जिए थे और अंत तक आप अपने गांव के जीवन को नहीं भूले थे, इसलिए ये पश्चिमी थिएटर से जुड़े रहकर भी पूर्णतः भारतीय रहे और इनकी एकांकियों पर भी भारतीय प्रभाव या भारतीय संस्कृति या भारतीय सभ्यता जो है उन एकांकियों से बिछुड़ी नहीं है। इनकी एकांकियों में शिल्प प्रयोग और विषय वस्तु की विविधता, नए नए शिल्प प्रयोग और विषय वस्तु की विविधता इनकी एकांकियों में खूब मिलती है, जिसने कि भारतीय एकांकियों को एक नया स्वरूप प्रदान किया। और उसी का परिणाम ये रहा कि आपकी एकांकियों के माध्यम से जो पूर्व में एक जड़ता आ गई थी, उस जड़ता से उनको मुक्ति मिल गई। ये जो एक समीक्षक हुए हैं डॉक्टर नारायण राय, उनका कथन है और मैं उसी कथन को आपके सामने यहाँ कोट कर रहा हूँ। इसके अलावा इनकी देन यही रही कि भारत पाश्चात्य जो नाट्य कला थी या थिएटर थे, उनकी विशेषताओं को अपने इन नाट्य और एकांकियों में सम्मिलित करते हुए आपने भारतीय सभ्यता और संस्कृति या भारतीय समस्या या भारतीय जो मुद्दे थे उनको अपने एकांकियों में और अपने नाटकों में उठाया और इसी कारण आप एक सफल एकांकीकार माने जाते हैं और सबसे प्रसिद्ध एकांकीकारों में, शीर्ष एकांकीकारों में आपका नाम लिया जाता है। इसी के साथ आज का ये अपना जो वार्ता मान लीजिए वो यहीं मैं उसको विराम देता हूँ। जय हिंद।